Homophones क्या होते हैं? Homophones वो वर्ड्स होते हैं जिनका प्रोनाउंसिएशन सेम होता है, लेकिन उनकी स्पेलिंग भी डिफरेंट होती है और उनका मीनिंग भी डिफरेंट होता है। ये काफ़ी कई बार कंफ्यूजिंग होते हैं। तो मैंने वोकेबुलरी में Homophones को भी सिलेक्ट किया है, जिसके कि मैं कई सारे पार्ट्स बनाऊंगी। एक बार में हम लगभग ट्वेंटी Homophones लेंगे, क्योंकि एक ही एक साथ समझिए कि एक के दो या तीन वर्ड्स हो सकते हैं। तो माइंड को रिटेन करने के लिए बस इतना ही सफिशिएंट है। बहुत लंबे लंबे जब आप एक साथ देखते हैं तो उन्हें याद नहीं रख पाते। तो चलिए शुरू करते हैं। ध्यान से देखिए, एक नहीं दो बार देखिए, वीकली ज़रूर देखिए, तो आपको ये मीनिंग याद हो जाएंगे। पहला वर्ड आप देख रहे हैं एक्सेप्ट। इसका मतलब होता है टेक इन। जो दूसरा एक्सेप्ट है इसका मतलब होता है अदर देन। हिन्दी में इसको कहेंगे सिवाय या अलावा। I invited everyone except you, मैंने तुम्हारे अलावा सबको इनवाइट किया। नेक्स्ट एड, ये एडवर्टीजमेंट की शॉर्ट फॉर्म होती है। और दूसरा एड होता है जोड़ना, ज्वाइन या कंबाइन। इनका English में भी मीनिंग याद रखिए और हिन्दी में भी। एडवाइस सलाह, गाइडेंस, एडवाइस रिकमेंड सलाह देना। दोनों वर्ड सलाह से जुड़े हुए हैं, बस फर्क इतना है एडवाइस सी वाला नाउन होता है और एस वाला जो स्पेलिंग आप देख रहे हैं उसका मतलब होता है सलाह देना, रिकमेंड करना। एड, असिस्ट सहायता करना या सहायता, जैसे फर्स्ट एड आप पढ़ते हैं। Aid one who gives assistant, जो सहायता करे उसको ई लगा के उसमें बोला जाता है aid. Ail, to suffer poor health यानी कि बीमार होना। और एल एक बिवरेज होता है, पीने वाला पेय पदार्थ होता है। एयर, एटमॉस्फेयर, हवा आप जानते हैं। ई आर ई, एयर का मतलब before. H E I R, इस ईयर का मतलब होता है, इसमें एच साइलेंट रहता है। वन who inherits property यानी कि उत्तराधिकार में कोई प्रॉपर्टी हासिल करना। इसको ध्यान से देखिए आप, ये आइल, स्पेलिंग आपको बड़ी अजीब सी लगेगी, ए I S L E, लेकिन इसे आइल बोलते हैं। आपने कभी ट्रेन में, बस में सफ़र किया है तो बीच में रास्ता होता है, उसे आइल बोलते हैं, ए पैसेज।
ये आइल, ये I will की शॉर्ट फॉर्म होती है, इसे बहुत सारे बच्चों को पढ़ना नहीं आता, वो I will या आई शैली पढ़ देते हैं, आइल पढ़ा जाता है इसे। I S L E, ये भी आइल पढ़ा जाता है, आइलैंड यानी कि द्वीप, जो ज़मीन चारों ओर से पानी से घिरी हुई होती है। एल्यूजन, एन इनडायरेक्ट रेफरेंस, जब आप किसी चीज़ का, जैसे मान लो कुछ बता रहे हैं, रामायण का जिक्र करते हैं, तो वो एल्यूजन, इल्यूजन भ्रम, false appearance. Altar, table in a church, altar आप उसे भी कह सकते हैं जहाँ पे आप आ, मतलब पूजा अपनी ऑफर करते हैं किसी देवी देवता के सामने, उसे ऑल्टर कहते हैं। और A L T E R, जैसे अपनी पैंट को ऑल्टर करवाते हैं, चेंज करवाते हैं, वो ऑल्टर कहलाता है। जो दर्जी बोलता है ना, वो वाला ऑल्टर होता है। एट यानी कि खाया, ईट के पास्ट टेंस होता है। एट आप जानते हैं, एट के लिए आता है आठ। बेल, टू क्लियर वाटर यानी कि पानी को साफ करना। बेल वो भी होती है, जैसे कहते हैं ना बेल मिल गई इसे, तो जमानत। बेल बी एल ई बहुत बड़े गट्ठड़ को, बंडल को कहते हैं। Band, a ring something that binds, यानी कि हेयर बैंड होता है। और बैंड एक ग्रुप को भी बैंड कहते हैं। बैंड यानी कि बैन, बैन एक बी एन वर्ब होती है जिसका मतलब होता है किसी चीज पे निषेध लगाना, उसे प्रतिबंधित करना, यानी कि रोक दिया, उस चीज पे रोक लगा दिया आपने, वो बैंड होता है। जैसे यहाँ पर स्मोकिंग बैन है तो वो बैंड बनेगा। बेयर अनकवर्ड, जैसे कि मेरे पैर अनकवर्ड हैं। बेयर लार्ज एनिमल जिसे भालू कहते हैं, और बेयर सपोर्ट या फिर यील्ड। बेसिस स्टार्टिंग पॉइंट्स, जहाँ से आप शुरुआत कर रहे हैं। Basis for stations on a baseball field, उसके लिए प्रयोग होता है। बेसिस बेसिक प्रिंसिपल, जो मूलभूत सिद्धांत होता है उसकी स्पेलिंग होती है B A S I S. Beat, किसी चीज को पीटना, स्ट्राइक करना, ओवरकम करना। बीट बिल्कुल थका हुआ होना, एग्जॉस्टेड। बीट, आपने बीट रूट तो खाई होगी, सब्जी में मिलती है सब्जी वाले की दुकान पर, तो चुकंदर जिसे बोलते हैं, तो वो कहलाता है beet, a plant with red roots. Blew, blow की पास्ट टेंस होता है ये। ब्लो मैंने जैसे हवा चलना तो हवा चली, ब्लू, ब्लू एक नीला कलर होता है ये। ब्रेड, बेक्ड फूड आइटम, जो पका हुआ रोटी होती है ब्रेड, और ब्रेड प्रोड्यूस पैदा किया, ब्रीड की पास्ट टेंस होता है ये। बाय खरीदना, परचेज, बाय नियर थ्रू और बाय गुड बाय।
कैपिटल पनिशेबल बाय डेथ, यानी कि जिसे मृत्युदंड दिया जा सके। कैपिटल जो मेन सिटी होता है जिसे राजधानी बोलते हैं। Capital building where legislatures meet, वो कैपिटल जहाँ पर सारे जो लेजिस्लेचर होते हैं, विधायक लोग होते हैं, मिलते हैं, वहाँ मीटिंग करते हैं। सीलिंग, जो अंदर वाली छत होती है, जैसे सीलिंग फैन जिससे बना है, उसे सीलिंग बोलते हैं। एक सीलिंग होता है सेटिंग और या फिर फास्टनिंग, किसी चीज को बांधना। सेल कंपार्टमेंट, कोठरी, और सेल बेचना, वेंड का मतलब बेचना, जैसे वेंडर बनता है जिससे। सेंट पेनी या कॉइन, यानी कि सिक्का, सबसे छोटा सिक्का। सेंट जो सेंट होते लगाते हैं, जो sent, sent S E N T, send का पास्ट टेंस यानी कि भेजा। सीरियल ब्रेकफास्ट फूड, अनाज को कहते हैं सीरियल, जो आप टीवी में सीरियल देखते हैं सिक्वेंशियल। चीव्स यानी कि दांतों से काटना, चीव, चीव करते हैं। और चीव्स और चूज, ये चूज, इसे चूज बोलेंगे और ये जब इसमें एस लगेगा, ये ध्यान में रखिए, अगर आप च्यू बोल रहे हैं तो तब ये इसके साथ होमोफोन नहीं बनेगा। जब आप इसे चूज बोलेंगे, एस लगा हुआ होगा, तब ये इस तरीके से बोला जाएगा, चूज टू सेलेक्ट। चिली ये कंट्री है, चिली साउथ अमेरिका में चिली बीन होती है, और चिली जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है। कोड म्यूजिकल टोन होता है, कोड रस्सी भी होता है। साइट उदाहरण देना किस चीज़ का, एस आई टी साइट, जैसे बिल्डिंग की साइट, तो लोकेशन किसी चीज़ की, अब तो साइट नेट पे भी होती है। S I G T sight दृश्य यानी कि view. Close opposite of open होता है, और क्लोथ्स, क्लोज बोलेंगे इसको, जब क्लोथ बोलेंगे ध्यान से दीजिए इस चीज़ को, जब क्लोथ बोलेंगे तो कपड़ा होता है, उसमें ऐसा नहीं लगा हुआ होगा, लेकिन जब उसमें एस लग जाएगा तब ये इसकी साउंड आएगी, तब उसका मतलब क्लोथिंग होता है। कोर्स रफ खुरदरा, कोर्स पा, पाथ यानी कि रास्ता या प्रोसीजर या फिर कोई तरीका। I think आज के लिए इतने ही काफ़ी है। आप इन्हें देखिए और समझने की कोशिश करिए। Thank you for watching the video. अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, मुझे अच्छा लगेगा।